ग्लोबल कॉलेज के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं राजेंद्र रेवाड़ आपको राजस्थान का भूगोल पढ़ाऊंगा। राजस्थान के भूगोल में अपने टॉपिक चल रहा था भौतिक प्रदेश, और भौतिक प्रदेश में अपन ने चार भौतिक प्रदेश देखे थे, जिसमें से पहला भौतिक प्रदेश था उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, दूसरा भौतिक प्रदेश जो था वो था ARAWALI पर्वतमाला का, मध्यवर्ती ARAWALI पर्वतमाला, और आज अपन तीसरा भौतिक प्रदेश देख रहे हैं जिसका नाम है पूर्वी मैदानी प्रदेश। पूर्वी मैदानी प्रदेश, जैसे आपको नाम से ही पता चल रहा है कि मैदानी प्रदेश यानी इस क्षेत्र में क्या है, मैदान, यानी सबसे ज्यादा मैदान जो है वो राजस्थान में इसी क्षेत्र में है। तो ये अपना मैदानी प्रदेश है, इस मैदानी प्रदेश को अपन पढ़ते हैं। देखो मैदानी प्रदेश में सबसे पहले अपन देखते हैं कि ये मैदानी प्रदेश जो है ये मैप के हिसाब से कहाँ है। मैप के हिसाब से अपना ये मैदानी प्रदेश जो है ये कहाँ है। ये आप देख रहे हैं मैप। इस मैप में अपने राजस्थान के भौतिक प्रदेश टॉपिक चल रहा है। राजस्थान के भौतिक प्रदेश में अपन तीसरा पॉइंट पढ़ रहे हैं जिसका नाम है पूर्वी मैदानी प्रदेश। पूर्वी मैदानी प्रदेश पढ़ रहे हैं अपन, और पूर्वी मैदानी प्रदेश जो है इसमें ये भाग पहला भाग था उत्तर पश्चिम मरुस्थलीय प्रदेश का, जिस जो अपन पढ़ चुके हैं, जिसमें मुख्यतः थार का मरुस्थल था। ये दूसरा भाग है जिसमें मध्यवर्ती ARAWALI पर्वतमाला इसको कहते हैं, और इसमें मुख्यतः ARAWALI पर्वतमाला है। ये भाग भी अपन ने पढ़ लिया। आज अपन तीसरा भाग पढ़ रहे हैं। ये ये जो भाग आपको दिख रहा है पूरा, ये भाग आज अपन पढ़ने जा रहे हैं। ये तीसरा भाग है जिसमें इधर अपन बात करें भरतपुर संभाग, जयपुर संभाग, थोड़ा सा बूंदी, अजमेर संभाग, नीचे उदयपुर संभाग, ये इस ये क्षेत्र इसमें आता है। इसकी अपन विशेषताओं की बात करें तो सबसे पहले अपन बात करते हैं क्षेत्रफल की। इसमें क्षेत्रफल कितना है, तो राजस्थान का तेईस, तेईस प्रतिशत क्षेत्रफल इस भौतिक प्रदेश में आता है। और जनसंख्या की बात करें, जनसंख्या तो राजस्थान की उनचालीस प्रतिशत जनसंख्या इसमें निवास करती है। आप साथ साथ लिखते भी रहना। क्षेत्रफल की बात करें तो तेईस प्रतिशत, जनसंख्या की बात करें तो उनतालीस प्रतिशत। अगर अपन बात करें उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश की, तो उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में अपन ने देखा था क्षेत्रफल इकसठ पॉइंट एक एक प्रतिशत था और जनसंख्या जो है वो चालीस प्रतिशत थी। लेकिन जनघनत्व के हिसाब से जो जनसंख्या निवास करती है वो सर्वाधिक उनतालीस प्रतिशत यहाँ पर इस प्रदेश में निवास करती है, यानी सर्वाधिक जनघनत्व।
अगर पूछ ले सर्वाधिक जन घनत्व वाला भौतिक प्रदेश कौन सा है तो यही है, ध्यान रखना। अगर पूछ ले सर्वाधिक विकसित प्रदेश कौन सा है, विकसित भौतिक प्रदेश, तो सर्वाधिक विकसित भौतिक प्रदेश भी यही है। अगर पूछ ले कि सर्वाधिक उपजाऊ भौतिक प्रदेश कौन सा है तो सर्वाधिक उपजाऊ भौतिक प्रदेश भी यही है। सबसे विकसित, सबसे ज्यादा उपजाऊ, सर्वाधिक जन घनत्व इसी भौतिक प्रदेश में पाया जाता है, जिसका नाम है पूर्वी मैदानी प्रदेश। पूर्वी मैदानी प्रदेश नाम है, इसका मतलब यहाँ पर मैदान है। अभी आगे अपन विस्तार से चर्चा करेंगे इन मैदानों पे, किस तरह से मैदान बने हुए हैं। आगे अपन बात करते हैं, ये जो क्षेत्र है ये किस काल में बना था, तो ये होलोसीन काल में बना था, होलोसीन काल में। ये जो क्षेत्र है यहाँ पे किस तरह की मिट्टी पाई जाती है, यहाँ पर किस तरह की मिट्टी पाई जाती है। मिट्टी की बात करें तो यहाँ पे दोमट मिट्टी पाई जाती है, जिसको आप दलो, जलोढ़ मिट्टी भी कहते हैं। जलोढ़ मिट्टी सबसे उपजाऊ मिट्टी अपने मानी जाती है और ये यहाँ पे पाई जाती है और यहाँ पे नदियों द्वारा प्रवाहित मिट्टी है जो उपजाऊ मिट्टी है। इसके अलावा यहाँ बरसात भी ठीक होती है और बरसात के अलावा यहाँ पर नहरों द्वारा भी सिंचाई होती है। तो ये प्रदेश जो है ये सबसे विकसित प्रदेश इसीलिए माना जाता है। उपजाऊ क्षमता अच्छी है और उत्पादन भी इसमें अच्छा होता है। इसके अलावा अपन देखें कि इधर जो है इस क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है। जलवायु, जलवायु आप जानते ही हो, जलवायु, जलवायु इस क्षेत्र में जो पाई जाती है वो है आर्द्र जलवायु। आर्द्र प्रकार की जलवायु इसमें पाई जाती है। यहाँ की वर्षा का औसत क्या है, वर्षा का औसत, वर्षा का औसत यहाँ है 50 से 80 सेंटीमीटर, 50 से 80 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा यहाँ पर होती है। यहाँ की अपन बात करें कि यहाँ पर मुख्य फसलें कौन सी है, मुख्य फसलें, तो मुख्य फसलें में यहाँ गेहूं, सरसों, मक्का भी होता है। इसके अलावा इधर गन्ना भी होता है ध्यान रखना। तो गेहूं, सरसों ये उत्पादन इस साइड सबसे ज्यादा होता है। तो देखिए मिट्टी, जलवायु, वर्षा का औसत, इसके अलावा ये जो अपने क्षेत्र है ये सबसे विकसित क्षेत्र है, सबसे उपजाऊ क्षेत्र है। ये अपने मुख्य विशेषता इस क्षेत्र की है।
इस क्षेत्र में अगर आपको भौतिक प्रदेशों में ये पूछ ले कि सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ निवास करती है, तो सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में। अगर सर्वाधिक जन घनत्व क्षेत्रफल के हिसाब से कहाँ निवास करता है, तो सर्वाधिक जन घनत्व के हिसाब से कहाँ निवास करता है, इस प्रदेश में निवास करता है। अब सर्वाधिक मैदानी भूमि सर्वाधिक कहाँ है, तो मैदानी भूमि सर्वाधिक इसी क्षेत्र में है। सर्वाधिक विकसित भूमि भी यही है। होलिसीन काल में ये मैदान बने हुए हैं। पहले अपने गंगा यमुना, गंगा यमुना जो नदियां हैं वो इस क्षेत्र से प्रवाहित होती थी और उसके बाद धीरे धीरे ये नदियां आगे खिसकने लग गई और आगे खिसक के बाद अभी जो वर्तमान स्थिति है वो वहां पे है। तो ये नदियां पहले इधर ही प्रवाहित होती थी। इसके अलावा इस क्षेत्र में सिंचाई अपन ने अभी देखा कि सिंचाई जो होती है नहरों से होती है, बरसात भी अच्छी होती है। अब अपन यहाँ इस क्षेत्र को, इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट लेना, इस क्षेत्र को अपन यहाँ पे देखेंगे कि इसको उप विभाजन जो इसका किया गया है वो उप विभाजन किस हिसाब से किया गया है। उप विभाजन को समझते हैं। अपन जिस भाग की बात कर रहे हैं वो ये भाग है, इस भाग को आप अलग कर दें। बाकी ये जो बीच का भाग आपको दिख रहा है इस भाग की अपन अभी स्टडी कर रहे हैं, इस भाग की स्टडी कर रहे हैं। इस भाग में नदियां सर्वाधिक प्रवाहित होती है। इस भाग में जो उप विभाजन किए गए वो उप विभाजन इस हिसाब से किए गए, जैसे यहां से एक नदी निकलती है, जयपुर से एक नदी निकल, निकलती है इस हिसाब से, दौसा भरतपुर होते हुए आगे जाती है और उस नदी का नाम है बाणगंगा। कौन सी नदी है? बाणगंगा नदी। ये जो बाणगंगा नदी है, ये बाणगंगा नदी के आसपास का जो क्षेत्र है इसको अपन कहेंगे बाणगंगा बेसिन या बाणगंगा का मैदान। आगे बढ़ेंगे, इस हिसाब से एक नदी प्रवाहित होती है जो आगे जाके चंबल में मिल जाती है और उसका नाम है बनास। तो ये जो क्षेत्र होगा इसको अपन कहेंगे बनास का मैदान या बनास बेसिन। इधर नीचे से एक नदी प्रवाहित होती है, नीचे से यहां आती है और फिर इधर बना रहा हूं मैं यहां, ये इस तरह से नदी बहती है और आगे चली जाती है और इस नदी का नाम है चंबल। नाम सुना होगा आपने, चंबल नदी। तो इस क्षेत्र को कहेंगे चंबल का मैदान या चंबल बेसिन। एक नदी नीचे से इस हिसाब से गुजरती है, इस हिसाब से, और इसको अपन कहते हैं माही नदी। तो मुख्य रूप से ये चार नदियां इसमें, और इस इन नदियों के हिसाब से इसका उपविभाजन करेंगे अपन। जैसे ये बाणगंगा का मैदान हो गया, ये चंबल का मैदान हो गया, या चंबल बेसिन, ये बनास बेसिन या बनास का मैदान, ये माही। अब इन चारों उप विभाजनों में अपन देखेंगे कि मुख्य क्या क्या है। जैसे मैदान की अपन बात करें तो एक तो इन नदियों का मैदान हो गया, इसके अलावा किस किस को मैदान बोलते हैं। जैसे बाणगंगा क्षेत्र है तो बाणगंगा क्षेत्र में अपन बात करें मैदान की तो रोही का मैदान है। रोही का मैदान ये जो जयपुर और यमुना, जयपुर और भरतपुर के बीच में, यानी बाणगंगा और यमुना के बीच का जो क्षेत्र है इसको रोही का मैदान कहते हैं। यहाँ पे गेहूं की खेती अच्छी होती है तो इसको रोही का मैदान कहा जाता है। यहाँ ये जो क्षेत्र है इसको मालपुरा करौली का मैदान कहा जाता है। और आगे इधर अपन देखें चंबल और इधर माही, तो माही जो है, माही के माही में काफी शब्दावली अपने को पढ़नी है। तो एक बार तो ये चार नदियों का आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर अपन आगे एक एक का विभाजन करते हैं। तो यहाँ छोड़ देते हैं अपन साइड में और अपन अध्ययन करते हैं। सबसे पहले ये जो बाणगंगा का मैदान है इसका, तो आप हेडिंग लगाइए इसी में उप विभाजन, यानी ये जो चैप्टर अभी अपन पढ़ रहे हैं पूर्वी मैदानी प्रदेश, इसी का उप विभाजन अपन पढ़ रहे हैं। उप विभाजन में पहला है बाणगंगा का मैदान। बाणगंगा का मैदान, देखो बाणगंगा नदी जयपुर से निकलती है, बैराट की पहाड़ियों से दौसा भरतपुर होते हुए आगे बढ़ती है। वर्तमान में ये नदी यमुना से पहले समाप्त हो जाती है, लेकिन इसको कहा जाता पहले ये यमुना में मिलती थी। तो ये जो नदी है बाणगंगा, इसके आसपास का जो क्षेत्र है इसको बाणगंगा का मैदान कहते हैं। इस बाणगंगा के मैदान में जो मुख्य रूप से बात आती है, बाणगंगा नदी में अपन नदियां पढ़ेंगे उसमें विस्तार से पढ़ेंगे। बाणगंगा नदी के पास में जो बैराट सभ्यता स्थल भी है। तो ये जो बाणगंगा है, बाणगंगा के पास में यहाँ जो क्षेत्र है इसको कहा जाता है रोही का मैदान। रोही का मैदान यानी बाणगंगा से यमुना नदी के बीच का क्षेत्र, बाणगंगा से यमुना यानी जयपुर, दौसा, भरतपुर, ये जो पूरा क्षेत्र है इसको रोही का मैदान कहते हैं। और ये रोही का मैदान गेहूं के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, सर्वाधिक गेहूं के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, उपजाऊ भूमि है और गेहूं के उत्पादन के लिए रोही का मैदान प्रसिद्ध है। तो ये जो क्षेत्र है इसमें इसको अपन कहते हैं बाणगंगा का मैदान या बाणगंगा बेसिन, और मुख्य रूप से इसमें है रोही का मैदान, जिसमें जयपुर, दौसा, भरतपुर तथा इसके आसपास का क्षेत्र आता है। दूसरा अपन देख रहे हैं बनास।
बनास का मैदान या बनास बेसिन अपन कह सकते हैं। देखो बनास का मैदान, बनास नदी खमनोर की पहाड़ियां राजसमंद से शुरू होती है, उसके बाद चित्तौड़, भीलवाड़ा, अजमेर, टोंक और सवाई माधोपुर। सवाई माधोपुर में यह खंडार तहसील में रामेश्वरम स्थान है जहां चंबल नदी में इसका विलय हो जाता है और यहाँ पर इसका त्रिवेणी संगम भी बनता है, चंबल, बनास और सीप नदियों का, जो जिसका विस्तार से अध्ययन नदियों में करेंगे अपन। यहाँ सीप नदी मिलती है इसमें, ये चंबल है और ये बनास, यहाँ पे त्रिवेणी संगम बनता है। ये जो क्षेत्र है ये उपजाऊ क्षेत्र है, बनास का जो क्षेत्र है ये उपजाऊ क्षेत्र है, दोमट मिट्टी यहाँ पर है और गेहूं की फसल जो है वो अच्छी होती है। और बनास जो बेसिन है, इस बनास बेसिन में ही एक तो बनास में ये जो राजसमंद के आसपास में पिडमांट नाम मिलेगा आपको, पिडमांट, पिडमांट के मैदान। तो राजसमंद के आसपास में जो टीलेनुमा उच्च भूमि है, टीलेनुमा उच्च भूमि, तो इस टीलेनुमा उच्च भूमि को पिडमांट कहा जाता है। बनास बेसिन में आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा ये जो क्षेत्र है करौली के आसपास का, करौली और टोंक, ये जो करौली और टोंक इसके बीच का ये जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र को कहा जाता है मालपुरा करौली का मैदान, मालपुरा करौली का मैदान। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, मालपुरा करौली का मैदान किसका हिस्सा है? तो ये बनास नदी का हिस्सा है मालपुरा करौली का मैदान। ये उपजाऊ भूमि है, शिष्ट निष्ठ चट्टानों से इसका निर्माण हुआ है, उपजाऊ भूमि है। और मालपुरा करौली का मैदान पूछ रहे तो बनास नदी का, अपने बनास जो बनास का मैदान है उसका हिस्सा है। इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं तीसरा भौतिक प्रदेश। अब अपन बात करते हैं तीसरे मैदान की। तीसरा मैदान चंबल ले रहे हैं यहाँ पे, ये जो मैदान है, इस चंबल के मैदान में आप विशेष रूप से ध्यान रखना, सबसे इंपॉर्टेंट चंबल नदी अपने पूरे भारत में एक, एक कारण से इंपॉर्टेंट है। ये जो चंबल नदी बहती है तो इस चंबल नदी में यहाँ पर इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र में अवनालिका अपरदन, यानी जैसे अपन कोई बड़ा देख रहे हैं, कोई नाला बह रहा है तो वो साइड से कट रहा है, नाला कटता है तो साइड में क्या होता है, गर्त बनते हैं धीरे धीरे, गर्त मतलब छोटे छोटे गड्ढे, और उन गड्ढों में से ही वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है और अपना स्थान बना के आगे जाके वापस मिल जाता है, और कई बार नहीं भी मिलता है। तो ये जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र में जैसे सवाईमाधोपुर, करौली, धौलपुर, इसके आसपास का जितना भी क्षेत्र है, इस क्षेत्र में चंबल नदी जो है, चंबल नदी के बहाव से गहरे गर्त बन गए और उन गर्त बनने से और वहां पर भूमि जो है वो कहीं ऊपर हो गई और कहीं नीचे हो गई भूमि, और ऊंची नीची भूमि हुआ है और वहां पर जंगल है, पूरा क्षेत्र जो है वो एरिया जंगल है। तो ये जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र को यानी इस चंबल नदी को मुख्य रूप से जाना जाता है बीहड़ भूमि, बीहड़ भूमि या उत्खात स्थलाकृति के नाम से जाना जाता है। पूरे भारत में चंबल नदी अंग्रेजी में इसको कहते हैं बेडलैंड टोपोलॉजी। तो उत्खात स्थलाकृति के लिए चंबल नदी जानी जाती है। और इस उत्खात स्थलाकृति के कारण ऊंचे नीचे स्थानों के कारण वहां पे लो, लोग रहते हैं और वो जो लोग वहां पर रहते हैं वो ज्यादा रहते हैं वहां पे डाकू, जो आने जाने वालों को लूटते रहते हैं। चंबल के डाकू नाम सुना होगा आपने। तो यहाँ पर ये प्रसिद्ध है इस क्षेत्र में। अभी पीछे ही आपने देखा होगा पपला गुजर जिसको पकड़ा था वो भी चंबल का डाकू था। तो ये जो क्षेत्र अपन पढ़ रहे हैं ये आगे लिख रहे हैं यहाँ पे तीसरा मैदान है चंबल का मैदान। चंबल का मैदान, चंबल नदी मध्य प्रदेश से अपने यहाँ आती है और राजस्थान में से बहने वाली राजस्थान की सबसे लंबी नदी है। अध्ययन इसका अपन नदियों में करेंगे अपवाह क्षेत्र में। लेकिन ये जो चंबल नदी है, इस चंबल नदी भारत में क्यों प्रसिद्ध है? तो चंबल नदी जो है वो भारत में प्रसिद्ध है उत्खात स्थलाकृति के कारण। उत्खात स्थलाकृति के कारण, जिसको अंग्रेजी में बेड लैंड ट्रोपोलॉजी कहा जाता है। उत्खात स्थलाकृति के कारण प्रसिद्ध के कारण पूरे भारत में प्रसिद्ध। और ये जो उत्खात स्थलाकृति है, इस उत्खात स्थलाकृति में यहाँ पर इसको ही यहाँ पर जो गहरे गड्ढे बन जाते हैं, गहरे गड्ढे 20-30 मीटर के, उनको अपन कहते हैं बीहड़ क्षेत्र। और ये जो बीहड़ क्षेत्र है, इस बीहड़ क्षेत्र को अपन कहते हैं डांग क्षेत्र। डांग क्षेत्र, डांग क्षेत्र कहाँ कहाँ है? तो डांग क्षेत्र है सवाई माधोपुर, धौलपुर, बीच में करौली आता है, करौली को ले लेते हैं, करौली, धौलपुर। देखो ये जो बीहड़ क्षेत्र है ये सर्वाधिक अगर पूछ ले कहाँ है तो सर्वाधिक है सवाई माधोपुर में। सर्वाधिक बीहड़ क्षेत्र है सवाई माधोपुर में। देखो डांग, डांग की रानी, डांग की रानी कहा जाता है करौली को, और धौलपुर को कहा जाता है डांग का राजा। सर्वाधिक डांग क्षेत्र या बीहड़ क्षेत्र की बात करें अपन तो सवाई माधोपुर में है। डांग की रानी करौली को कहा जाता है और डांग का राजा किसको कहा जाता है? धौलपुर को। यहाँ पर ये जो डांग क्षेत्र है, ये डांग क्षेत्र जो है ये डाकुओं की शरण स्थली है, डाकुओं की शरण स्थली।
डाकू बैठे रहते हैं, डांगली आते जाते को लूटते रहते हैं और यही उनका मुख्य व्यवसाय। और वैसे भी बेरोजगारी में करे भी क्या, अपन देख रहे हैं न केंद्र सरकार वैकेंसी निकाल रही है न राज्य सरकार। राज्य सरकार कोई वैकेंसी निकालती है तो उसको किसी न किसी बहाने से आगे किसका दिया जाता है। घर पे अपन देखते हैं सगाई के लिए भी वेट करते हैं सभी घर वाले, अपन खुद। तो ये जो अपनी समस्या है, इन समस्या से निजात पाने के लिए यहाँ के जो क्षेत्र के जो बेरोजगार युवा है, जो बीएड भी किए हुए हैं, कई कई एमबीए किए हुए, कई एमटेक के, ये इनके साथ में मिल जाते हैं और इनके साथ में मिलके फिर लूटपाट करते हैं अच्छी। लेकिन इन लूटपाट करने वालों से मेरा निवेदन है कि आप लूटपाट सिर्फ अमीरों से करना और गरीबों में बांटते रहना, ताकि पाप और धर्म जो है वो आप बराबर करते रहें और पाप का घड़ा आपका कभी भरे नहीं, और अमीरों से लूट के आप गरीबों में दान देते रहें। तो ये जो क्षेत्र है ये डांग क्षेत्र है, ध्यान रखना। अपने राजस्थान में दो अपने क्षेत्र देखें जिनके नाम थोड़ा सेम है। यहाँ जो पुण्य क्षेत्र देखा है अभी, इस क्षेत्र का नाम तो है, यहाँ जो क्षेत्र है इसका नाम तो है अपने डांग क्षेत्र, और यहाँ जो क्षेत्र है जैसलमेर में इसका नाम है लाठी सीरीज। ये दोनों नाम अलग-अलग है, आप विशेष रूप से ध्यान रखना। ये जो है ये तो है लाठी सीरीज, और ये जो क्षेत्र है ये, ये है डांग क्षेत्र, ये है डांग क्षेत्र। तो ये दोनों ध्यान रखना, जैसलमेर में लाठी सीरीज और अपने पूर्वी राजस्थान में जो है सवाई माधोपुर, धौलपुर, करौली में वो है लाठी सीरीज। आगे बढ़ते हैं, एक बार चंबल नदी वाला स्क्रीनशॉट आप ले लें, चंबल नदी का स्क्रीनशॉट ले लें। आगे बढ़ते हैं, चौथा अपन उप विभाजन देख रहे हैं जिसका नाम है मध्य माही बेसिन। मध्य माही बेसिन, इस मध्य माही बेसिन में अपन देखते हैं क्या क्या विशेष है। देखें ये क्षेत्र जो है, ये क्षेत्र पूरा, इस क्षेत्र को एक तो अपन कहते हैं वागड़। देखो ये क्षेत्र यहाँ वाला वागड़ है, और ये जो सीकर शेखावाटी आसपास का क्षेत्र है इसको कहा जाता है बांगर। एक तो ये परिवर्तन जो है दोनों में सेम है, लेकिन शब्दों में थोड़ा सा अंतर है। यहाँ पे बांगर की जगह बांगड़ भी आ सकता है, तो बांगड़ और ये वागड़, तो वागड़ प्रदेश तो कहते हैं डूंगरपुर बांसवाड़ा के आसपास के क्षेत्र को, और बांगर या बांगड़ कहते हैं शेखावाटी क्षेत्र को। पहला परिवर्तन। इसके अलावा यहाँ जो डूंगरपुर और बांसवाड़ा है, यहाँ बीच वाले क्षेत्र को कहा जाता है मेवल। अभी परिभाषाएं सभी की मैं लिखाऊंगा। मेवल, डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच के क्षेत्र को कहा जाता है मेवल। ये रहा मेवल। अभी यहाँ पे अपन देख रहे हैं, देखो बांसवाड़ा और प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच का जो क्षेत्र है इसको कहा जाता है छप्पन का मैदान। छप्पन का मैदान। ये जो बांसवाड़ा और डूंगरपुर के बीच, सॉरी बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच का जो क्षेत्र है इसको छप्पन का मैदान। अब देखो यहाँ जो चंबल नदी, सॉरी यहाँ जो माही नदी, ये जो माही नदी बहती है, इस माही नदी के किनारे वाले क्षेत्र को, इस जगह है किनारे वाले क्षेत्र को प्रतापगढ़ में इसको कहा जाता है कांठल। कांठल का शाब्दिक अर्थ होता है किनारा, तो माही नदी के किनारे वाले भाग को कहते हैं कांठल। इस क्षेत्र में कांठल, वागड़, मेवल, छप्पन का मैदान, ये अपने शब्दावली है। इसके अलावा ये जो अपने बांसवाड़ा है, इस बांसवाड़ा प्लस डूंगरपुर, ये जो वागड़ प्रदेश है, इस क्षेत्र को पहले व्याघ्र घाट भी कहा जाता था। व्याघ्र घाट, व्याघ्र घाट, व्याघ्र मतलब बाघ, यानी इस क्षेत्र में पहले बाघ भी पाए जाते थे, इसलिए इस क्षेत्र को व्याघ्र घाट कहा जाता था। जंगली जानवरों की अधिकता भी थी, व्याघ्र घाट। इसके अलावा ये जो बांसवाड़ा है, इस बांसवाड़ा को सौ द्वीपों का शहर कहा जाता है। बांसवाड़ा को क्या कहा जाता है? सौ द्वीपों का शहर। डूंगरपुर, डूंगरू की अधिकता के कारण इसका नाम क्या पड़ा? डूंगरपुर नाम पड़ा। तो देखो कांठल, वागड़, मेवल, छप्पन का मैदान, व्याघ्र घाट, बांसवाड़ा अभी और नाम है, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले ले। यहाँ पे ये जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र को, इस क्षेत्र को पहले कहा जाता था लाट प्रदेश, और ये लाट प्रदेश कहा जाता था। उस समय वहां पर चालुक्य राजाओं, चालुक्य राजाओं का अधिकार था, और चालुक्य राजाओं के अधिकार के समय इस क्षेत्र का नाम था लाट प्रदेश। तो ये अपने लाट प्रदेश के नाम से भी किसी समय जाना जाता था। इसके अलावा देखो ये जो क्षेत्र है ये अपने पुष्प क्षेत्र, ये जो क्षेत्र आपको दिख रहा है ये पुष्प क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता था। और पुष्प क्षेत्र मतलब प्राचीन काल में यहाँ पर पुष्प लताओं, लताओं की अधिकता के कारण पुष्प क्षेत्र, यानी प्राचीन काल में, प्राचीन काल में पुष्प लताओं, पुष्प लताओं यानी जंगल था, घना जंगल था, और घना जंगल में पुष्प लताओं की अधिकता के कारण इस क्षेत्र को पुष्प क्षेत्र भी कहा जाता था। तो ये अपने प्रदेश है पूरा। इसके अलावा ऋषि मुनियों ने, ऋषि मुनियों ने भी इसका एक नाम दिया था। ऋषि मुनियों ने कहा था कि ये जो क्षेत्र है ये पूरा क्षेत्र जैसे अपने गायब कोई प्रदेश होता है, गुप्त प्रदेश, तो इस, इस क्षेत्र को ऋषि मुनियों ने जो नाम दिया था वो दिया था गुप्त प्रदेश। इधर लिख देता हूं, गुप्त प्रदेश, गुप्त प्रदेश नाम दिया था ऋषि मुनियों ने। गुप्त यानी छुपा हुआ प्रदेश, इसको नाम दिया था। तो मैं एक एक का बोल रहा हूं और आप इसके इनकी परिभाषाएं लिखते रहना। मध्य माही बेसिन में एक बार तो इसका यहां से आप स्क्रीनशॉट ले लें एक बार। बांगर शेखावाटी प्रदेश, कांठल लिखें, कांठल, और कांठल में डैश करके आप लिखें माही नदी। कांठल का शाब्दिक अर्थ लिखें, शाब्दिक अर्थ, शाब्दिक अर्थ किनारा, और लिखें माही नदी के किनारे यानी प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ में जो माही नदी है इसको कांठल कहा जाता है, तथा प्रतापगढ़ में माही नदी के आसपास के क्षेत्र को कांठल कहा जाता है। वागड़, वागड़ डूंगरपुर बांसवाड़ा के आसपास का जो क्षेत्र है, डूंगरपुर बांसवाड़ा के आसपास का जो क्षेत्र है इसको वागड़ कहा जाता है। मेवल, मेवल में ध्यान रखना डूंगरपुर बांसवाड़ा के बीच का जो क्षेत्र है इसको मेवल कहा जाता है। इसकी ट्रिक ध्यान रखना, मेव डूबा, मेव से मेवल, डू से डूंगरपुर, बा से बांसवाड़ा। छप्पन का मैदान, छप्पन का मैदान अपने बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच में छप्पन नदी नालों का समूह है, छप्पन ग्रामों का समूह जिसको छप्पन का मैदान कहते हैं। ध्यान रखना छप्पन का मैदान यहाँ है, लेकिन यहाँ छप्पन की पहाड़ियां हैं। छप्पन की पहाड़ियां अपने बाड़मेर में है, छप्पन का मैदान अपने डूंगरपुर और सॉरी बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच में है। बांसवाड़ा प्रतापगढ़ के बीच। ट्रिक ध्यान रखनी है, छप्पन बाप, छप्पन बाप, बा से बांसवाड़ा, पै से प्रतापगढ़। व्याघ्र घाट बाघों की अधिकता के कारण बांसवाड़ा, और ध्यान रखना इस पूरे क्षेत्र को मेवाड़ का मैदान भी कहते हैं। इस पूरे क्षेत्र को मेवाड़ का मैदान, मेवाड़ का मैदान। बांसवाड़ा सौ दीपू का शहर कहा जाता है। डूंगरपुर जो है वो डूंगरों की ज्यादा, डूंगर, डूंगर शाब्दिक अर्थ है अपने पर्वत का, छोटे पर्वत का डूंगर। लाट प्रदेश चालुक्य राजाओं का अधिकार था उस समय, इस क्षेत्र का नाम था लाट प्रदेश। पुष्प क्षेत्र प्राचीन काल में जो पुष्प लताओं की अधिकता थी, जंगल था, उसकी वजह से ये कहा जाता था। गुप्त प्रदेश, गुप्त प्रदेश के अलावा इसको पाताल देश भी कहा जाता था, पाताल देश या गुप्त प्रदेश।
पाताल देश या गुप्त प्रदेश, ऋषि मुनियों ने ये नाम दिया था। तो ये अपने जो प्रदेश है ये भी, हाँ इसमें एक और ध्यान रखना आप, इसमें आप ध्यान रखना संक्रांति प्रदेश, संक्रांति प्रदेश ये लिख लेना। ARAWALI पर्वतमाला व विंध्याचल पर्वत के बीच का क्षेत्र, ये जो बीच का क्षेत्र है इसको कहा जाता है संक्रांति प्रदेश। ARAWALI पर्वतमाला और विंध्याचल के बीच का क्षेत्र है, इसको अपन संक्रांति प्रदेश कहते हैं। अभी अपन थोड़ी देर में जी ग्रेट बाउंड्री फॉल्ट भी पढ़ने वाले हैं, जो पूर्वी मैदानी प्रदेश में पढ़ेंगे। तो ये अपने पूर्वी सॉरी दक्षिण के जो अपने दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश था उसमें पढ़ेंगे। ये जो भाग अपन ने पढ़ा है ये पढ़ा है अपने पूर्वी मैदानी प्रदेश। और अब अपन अगले, अगली क्लास में पढ़ेंगे दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश। तब तक के लिए धन्यवाद।